Please subscribe our channel Quest India and press bell icon for all notification.
नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर दलबीर सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों, यूजीसी का पेपर जैसा आप जानते हैं 20 से 28 जून के बीच में हो रहा है और बहुत सारे कैंडिडेट उसके अंदर अपीयर भी हो रहे होंगे। तो जो कैंडिडेट नए हैं या फिर जो कैंडिडेट ऐसे हैं कि जिनकी प्रैक्टिस छूट गई है ऑनलाइन पेपर देने की, मैं बात कर रहा हूं यूजीसी के पेपर की जो कंप्यूटराइज बेस्ड टेस्ट होता है, जिसको हम सीबीटी कहते हैं। ये वीडियो स्पेशल उनके लिए फोकस है। यदि आप नए हैं यानी पहली बार अपीयर हो रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। और यदि आप दो बार या तीन बार अपीयर हो चुके हैं फिर भी आपको लगता है कि आपकी प्रैक्टिस कम हो गई है, यानी ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने में या सीबीटी टेस्ट देने में यदि आपको लगता है कि आपकी प्रैक्टिस कम पड़ गई है तो भी आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जब आप ऑनलाइन टेस्ट देते हैं, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, कैसे आपको क्वेश्चन सेव करने होते हैं, यदि आपको अपना रिस्पॉन्स बदलना है तो फिर वो किस प्रकार से आपको क्लियर करना होता है, कैसे आपको सबमिट का बटन दबाना होता है। ये पूरी प्रक्रिया आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर जाके समझा भी जाएगा और उसके बारे में कुछ जनरल गाइड भी आपको की जाएंगी। तो इस पूरी इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। एक बार फिर से आपका स्वागत है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा Mock Test के बारे में। देखिए, यदि आप नए हैं, यदि आपको नहीं पता कि कंप्यूटर में किस प्रकार से टेस्ट होता है या फिर ऑनलाइन एग्जाम किस प्रकार से होते हैं, तो मैं आपको सलाह दूंगा कि यूजीसी की साइट के ऊपर जाइए, जो एनटीए की साइट है, मैं उसको बाद में प्रैक्टिस भी आपकी करवाऊंगा। उस साइट पर जाके आप Mock Test कर सकते हैं। उसका पूरा प्रक्रिया, पूरा प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगा, तो उसके लिए आप प्लीज़ वेट कीजिएगा। तो पहले बात कर लेते हैं कि Mock Test के बाद में आपको अदर वेबसाइट जो हैं उनके ऊपर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहाँ भी बहुत सारी वेबसाइट ऐसी हैं जो ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराती हैं, आपको उनके ऊपर जाकर भी हर रोज़ एक सेट यदि आप कर लेंगे तो आपका हाथ जो बैठ जाएगा। देखिए, सबसे पहले ये भी ज़रूरी है, यदि आप पहली बार कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर बैठेंगे तो आपको बड़ा अटपटा लगेगा। आज भी हमारे देश के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज भी नहीं है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपना बेसिक नॉलेज तो इसके बारे में ज़रूर लें। थोड़ा सा माउस को पकड़ने की प्रैक्टिस आप ज़रूर कर लें कि जहाँ पे आपको क्लिक करना है वहाँ पे आप क्लिक कर पाएँ, आपका टाइम वैसे ही ज़ाया ना हो जाए। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन उसकी ले लें और ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से आप पहले ही प्रैक्टिस इसकी कर लें। जब आप यूजीसी की साइट के ऊपर जाएंगे या फिर आपको फाइनल एग्जाम में जब आप बैठेंगे तो वहां पे आपको क्या करना होगा, मैं उसके बारे में आप बात कर लेता हूं। जब आपका पेपर होगा, जिस दिन आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर घुसेंगे, यानी कि जहां भी जो भी हार्डवेयर, जो भी कंप्यूटर सिस्टम आपके लिए अलॉट कर रखा है, वहां उस सेंटर के ऊपर जब आप जाएंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने जो इंस्ट्रक्शन है उसको बड़े ही ध्यान से और धैर्य से पढ़ लेना होगा। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हम उसको स्किप ना करें। ये आपकी टेक्स्ट बुकलेट नहीं है कि आप बिल्कुल स्टार्टिंग के पेज को खोल देंगे या फिर बिल्कुल बंद करके उनको इंस्ट्रक्शन को आप बाद में भी पढ़ लेंगे। तो आप ये याद रखें आप इंस्ट्रक्शन को स्टार्टिंग में बड़े ध्यान से और धैर्य से पढ़ लें। उसके बाद में क्या होगा, एक रेक्टेंगल टाइप का बॉक्स होगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करके और वहां पे रीड वाला ऑप्शन होगा या फिर अप्रूव वाला या फिर नेक्स्ट वाला या प्रोसीड वाला, जो भी ऑप्शन आपका हो उसको आप क्लिक कर दें और क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे, यानी कि सीधा आप क्वेश्चन पे पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन पे जाने के बाद आपको पहले क्या होता है, आप अपने आंसर को सेव कर सकते हैं, पहली बात। दूसरा, आप उस आंसर को रिव्यू के लिए छोड़ सकते हैं, वहां पे आप क्लिक कर सकते हैं। अब मैं लेके चलता हूं आपको सीधा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, वहां पूरा प्रोसेस समझाता हूं कि यूजीसी की साइट के ऊपर जाके या एनटीए की साइट के ऊपर जाकर आप किस प्रकार से Mock Test कर सकते हैं और अपनी डेली रूटीन की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं। हम आ गए हैं कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर और आप जैसा देख रहे हैं ऊपर लिखा हुआ है ये एड्रेस जो आपको याद रखना है, या फिर मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूंगा, परंतु आप इसको ऐसे मेंशन कर लेंगे तो अच्छा है। ये है 14.139.116.16 और डबल डॉट नाइन्टी ऑब्लिक क्विज। ये आपको जैसे ही भरेंगे तो आपके सामने इस प्रकार की स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये आपको भरना होगा। जैसे आप इसको क्लिक करके देखेंगे तो आपको अलग अलग टाइप के टेस्ट यहाँ पे मिल जाएंगे। तो हमने जैसे UGC NET यहाँ पे भर दिया है और पेपर जैसे 15 अप्रैल 2018 इवनिंग, मतलब ये एक Mock Test है। अब हम इसको क्लिक करेंगे Mock Test पे। तो जैसे ही हम Mock Test पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा स्टार्ट Mock Test और इस प्रकार से आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आप देखिएगा click login to proceed new, तो आप इस पे लॉगिन पे क्लिक कर दें। तो आप जब लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो ऊपर से आप चाहें तो लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश में कर सकते हैं। आपको यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो आपको पता चलेगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी लिखा लिखा हुआ है, excellence in assessment general instruction, इनको आपको बड़े ध्यान से पढ़ना होगा। लिखा भी हुआ please read the instruction carefully. तो मैं इनको बारी बारी से आपकी प्रैक्टिस के लिए पढ़ देता हूं और आपको किन बातों का ध्यान रखना है उन बातों की तरफ हम फोकस करते हैं। सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है जनरल इंस्ट्रक्शन और पहले पॉइंट में क्या लिखा है, ड्यूरेशन के बारे में बता रखा है कि पेपर पहला होगा 60 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा और पेपर जो दूसरा होगा उसमें 120 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। अब क्या है कि सर्वर पे क्लॉक सेट कर दी जाएगी, ऑटोमेटिकली सर्वर पे क्लॉक सेट होती है तो आपको टाइम बताती रहेगी, उसमें काउंट डाउन चलता रहेगा और टॉप राइट कॉर्नर की स्क्रीन पे डिस्प्ले होता रहेगा टाइम आपका, और वो कंप्लीट एग्जामिनेशन तक रह जाएगा। और टाइम जब जीरो हो जाएगा तो एग्जामिनेशन ऑटोमेटिकली ख़त्म यहाँ पे हो जाएगा। आपको किसी भी प्रकार से सबमिट बटन दबाने की फिर एंड में ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यदि टाइम आपका ख़त्म हो जाता है तो वो ऑटोमेटिकली ही सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पे तीसरे में क्या लिखा हुआ है, तीसरे में लिखा हुआ है कि क्वेश्चन जो पैलेट हैं वो डिस्प्ले होंगे आपके राइट साइड में, स्क्रीन के राइट साइड में आपके डिस्प्ले हो जाएंगे और आपको स्टेटस भी दिखाते रहेंगे। और वो स्टेटस किस प्रकार का होगा ये सिंबल आपके सामने यहाँ पे दे रखे हैं। ये सिंबल कैसे हैं, जैसे पहले में आप देखेंगे वो है you have not visited the question yet, जो क्वेश्चन आपने अभी तक देखे नहीं होंगे तो इस प्रकार का सिंबल आपका आ जाएगा। यदि आपने आंसर नहीं दिया क्वेश्चन का तो इस प्रकार का सिंबल आपका आ जाएगा, और यदि आपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया है तो ये ग्रीन सिंबल आपका आ जाएगा। और आपने यदि answer you have not answer the question, आपने आंसर नहीं दिया है परंतु रिव्यू के लिए क्वेश्चन को छोड़ दिया है तो इस प्रकार का सिंबल आपका आएगा। आपने आंसर दे दिया है और मार्क्ड फॉर रिव्यू के लिए कर दिया है तो आपका इस प्रकार का सिंबल आएगा। यहाँ पे आप ये चार चीज़ें समझ भी सकते हैं कि आपकी स्क्रीन के ऊपर ये क्लियर कट मैसेज आ जाएगा। पांच टाइप के मैसेज हैं, मैं थोड़ा इसको क्लीन करके भी आपको दोबारा बता देता हूँ कि ये कैसा है कि आपका पूरा का पूरा रिव्यू आपके सामने रहेगा कि यदि आप क्वेश्चन को टच ही नहीं करेंगे तो ये सिंबल आपको बताएगा कितने क्वेश्चन आपने अभी तक देखे ही नहीं हैं, और इसके बारे में बताएगा कि आपने इनके आंसर नहीं दिए हैं, ये दो नंबर पे है जो। और तीसरे नंबर के सिंबल आते हैं तो आपने इतने आंसर दे दिए, यानी छूटने का मतलब नहीं रह जाता है, आपका बिल्कुल आपकी स्क्रीन पे आपके सामने होता है। जैसे ऑफलाइन पेपर में आप देखोगे तो थोड़ा सा अजीब होता है, वहाँ पे आपको ढूंढना पड़ता है, यहाँ पे जबकि आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन आपको क्लियर कट यहाँ पे बताती रहेगी। और इस प्रकार से पांचों सिंबल की अपनी एक इंपॉर्टेंस है। फोर्थ नंबर पॉइंट पे चलते हैं, एक इस प्रकार की एरो है और ये एरो का निशान क्या है, ये क्वेश्चन पैलेट को ये दिखाता है कि आप इसको मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं विंडो की स्क्रीन पे और आप इसको छोटा भी कर सकते हैं। उसके बाद में एक प्रोफाइल आपके सामने आएगी, क्योंकि डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आती है, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज में आपका पेपर आएगा, परंतु आप चाहें तो उसको ड्रॉप डाउन के अंदर जाके आप लैंग्वेज को बदल सकते हैं, जैसा मैंने आपको दिखाया था। अब छठा नंबर पॉइंट ये है कि आप कहीं भी नेविगेट कर सकते हैं, जैसे बॉटम पे या अपर क्वेश्चन पे विदाउट स्क्रॉलिंग, इस प्रकार के निशान को क्लिक करके। अब नेक्स्ट है नेविगेट टू क्वेश्चन। आप नेविगेट कर सकते हैं क्वेश्चन पे, कैसे कैसे कर सकते हैं, आप सीधा नंबर डालिएगा और वहाँ पे आप पहुँच जाएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप नंबर डालोगे तो सीधा आप क्वेश्चन पे पहुँच जाएंगे, परंतु ये याद रखें तब आपका सेव और नेक्स्ट ऑप्शन नहीं होता है, आप सीधे क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं। यदि आपको हर क्वेश्चन से गो थ्रू होके जाना है तो इस प्रकार से आपको करना होगा, mark for review for the next के लिए, और नेक्स्ट करते करते आप अगले क्वेश्चन पे पहुंच जाएंगे। अब आंसरिंग करते समय क्या है कि ये जैसे पॉइंट नंबर आठ आपके सामने है, प्रोसीजर क्या होता है। आंसरिंग के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, आपको सिलेक्ट करना होता है और बटन को क्लिक करना होता है जो आपके लिए राइट बनता है। अब उसमें डीसेलेक्ट भी आप कर सकते हैं, पहले आपको डीसेलेक्ट करना होगा और उसके लिए बटन जो आपका मिलेगा वो मिलेगा क्लियर रिस्पॉन्स का बटन, उसको आप क्लिक करके रिस्पॉन्स को क्लियर कर सकते हैं। और जब आप अपने आंसर को बदलना चाहते हैं तो किसी दूसरे ऑप्शन पे आप जाके बटन को दबा दीजिए, आपका आंसर चेंज हो जाएगा। और फिर उसके बाद में to save the answer you must click, आपको क्लिक करना होगा सेव एंड नेक्स्ट बटन। ये आप बिल्कुल ध्यान में रखें, यदि आप अपने आंसर को सेव करना चाहते हैं तो आपको सेव और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना जरूरी है।
To mark the question for review, आप रिव्यू के लिए देना चाहते हैं तो आप रिव्यू बटन पे दे सकते हैं, वहाँ पे ऑप्शन में आपको मिल जाएगा। अभी मैं आगे नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको दिखाऊंगा। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, यदि आप क्वेश्चन को चेंज करना चाहते हैं, उसके क्वेश्चन के आंसर को आप चेंज करना चाहते हैं जो आपने पहले ही आंसर कर दिया है, तो आपको क्या करना होगा, पहले तो उस आंसर को सिलेक्ट करना होगा, तब आपको प्रोसीजर फॉलो करना होगा जैसा हमने बताया था क्लियर रिस्पॉन्स का। अब नेविगेट थ्रू सेक्शन में भी आप जा सकते हैं 10 नंबर पे। इसमें अंदर क्या होता है, आप पूरे सेक्शन बना रखे हैं, आपके पार्ट्स बना रखे हैं आपके पेपर के, तो सीधा आप उस सेक्शन में जा सकते हैं। और इसमें बता रखा सेक्शन में जब आप जाएंगे तो उसमें क्या होगा कि लास्ट सेक्शन, लास्ट क्वेश्चन के ऊपर जाने के बाद फिर आप नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आप उसी सेक्शन के स्टार्ट में आप पहुंच जाएंगे। ये ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद में एक बटन और दे रखा है, वो सफल का है। सफल का मतलब होता है कि आपका रेंडर कोई भी क्वेश्चन उठ के आपके सामने आ जाएगा, वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद ये है कि कैंडिडेट अपने कोरस्पॉन्डेंस की समरी को देख सकता है जो आपके सेक्शन के बारे में है, वो ऊपर आ जाएगी। कि डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आपकी मिलती है, आप उसको चेंज कर सकते हैं, ये यहाँ पे ये लिखा हुआ है। और ये आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया था कि ऐसे यहाँ पे क्लिक होता है। इसमें लिखा हुआ है कि मैंने सभी प्रकार की इंस्ट्रक्शन को ध्यानपूर्वक पढ़ लिया है, मैंने चेक कर लिया कि मेरे कंप्यूटर का हार्डवेयर बिल्कुल प्रॉपर कंडीशन में काम कर रहा है। मैं डिक्लेयर करता हूं कि मेरे पास किसी भी प्रकार का कोई गैजेट नहीं है, मोबाइल, ब्लूटूथ डिवाइस एटसेट्रा, किसी भी प्रकार का कोई प्रोहिबिटेड मटेरियल नहीं है जो कि मैं एग्जामिनेशन हॉल के अंदर लेके जा रहा हूँ। और मैं सहमत हूँ आज सभी प्रकार के जो इंस्ट्रक्शन हमारे सामने दिए गए हैं टेस्ट के बारे में, और यदि मैं ऐसा नहीं करता तो मेरे खिलाफ डिसिप्लिन एक्शन ले लिया जा सकता है और फ्यूचर के लिए टेस्ट के लिए एग्जामिनेशन हॉल में मुझे बैन भी कर दिया जा सकता है। यहाँ पे आपको प्रोसीड करना होगा, तो हम इसको प्रोसीड कर देते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं सबसे पहले और फिर करते हैं प्रोसीड। प्रोसीड जैसे ही करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे आप पूरी स्क्रीन को समझ लीजिए। देखिए, जब आप पेपर में जाएंगे तो आपका यहाँ पे कैंडिडेट ऊपर नाम लिखा हुआ मिलेगा, फिर उसके बाद सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ मिलेगा। ये है आपका रिमेनिंग टाइम, ये टाइम आपका बचा हुआ है, ये यहाँ पे मेंशन होगा। आप लैंग्वेज को हिंदी में भी सेट कर सकते हैं, इंग्लिश में भी सेट कर सकते हैं, यहाँ से ड्रॉप डाउन बॉक्स में भी आप चेक कर सकते हैं। अब हमने पहला ही क्वेश्चन खोला है तो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि हमने नोट विजिटेड कितने आ रहे हैं हमारे सामने, 49, और नोट आंसर क्या है इसके अंदर से एक है, आंसर एक भी नहीं है, मार्क फॉर रिव्यू। और ये फिर उसके बाद आता है कि मैंने इवेल्युएशन के लिए बाद में मार्क कर दिया है आंसर देने के बाद में। अब यहाँ पे क्वेश्चन है आपके सामने और ये देखोगे तो आप यहाँ पे लिखा हुआ है सेव एंड नेक्स्ट, आप कर सकते हैं save and marks for review, या आप कर सकते हैं क्लियर रिस्पॉन्स, या आप कर सकते हैं mark for review and next. आप इनमें से कोई भी बटन को दबा सकते हैं। उसके बाद में आपको करना होगा नेक्स्ट। ये आप याद रखें कि सबमिट मत दबा देना, पहले, ये सबमिट आपको दबाना है बाद में। अब जैसे इसकी तरफ देखेंगे तो आप आपके राइट हैंड में किस क्वेश्चन के ऊपर आप हैं, जैसे 50 क्वेश्चन यहाँ पे हैं तो किस क्वेश्चन के ऊपर आप हैं आप इस पे देख सकते हैं। अब जैसा मैं आपको बता रहा था, यहाँ पे आप जैसे 37 पे क्लिक करोगे तो सीधा आपके सामने 37 क्वेश्चन आ जाएगा। जिस भी क्वेश्चन पे आप क्लिक करना चाहें वो क्वेश्चन आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे तो आप हमने कर लिया है ऊपर अपनी स्क्रीन पे आप देखोगे तो नोट आंसर है हमारे सामने 2 और नोट विजिटेड इतने आ गए। अब मैं मान के चलो यहाँ पे मैं अपना रिस्पॉन्स दे देता हूँ 2 नंबर और मैं कर देता हूँ सेव एंड नेक्स्ट। तो यहाँ पे आ गया मेरा एक आंसर। ऊपर देख रहे होंगे कि आंसर हमने दे दिया है एक का, नोट आंसर एक का, नोट विजिटेड, यानी कि टोटल समरी आपके सामने बिल्कुल सामने आ जाएगी। और ये बहुत ही आसान प्रोसीजर है, हालांकि उनके लिए बहुत ही नया लगेगा जिनको कंप्यूटर की किसी भी प्रकार की हैबिट नहीं है, आदत नहीं है। यदि आपको आदत नहीं है तो इसकी आदत आप ज़रूर डाल लें यदि आप UGC NET का पेपर देना चाहते हैं। तो ये तो थी आज की इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसमें लाइक भी जरूर करें यदि आपको पसंद आता है कंटेंट, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।